नमस्कार सभी दोस्तों का स्वागत है Mukesh mahendra education पर, और मैं आपका दोस्त महेंद्र सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तों mukesh mahendra education पर। आज हम दोस्तों नोट्स देखने वाले हैं भक्ति एवं सूफी परंपरा, ये हमारे इतिहास का चैप्टर है। तो सबसे पहले देख लेते हैं मोटिवेशन शायरी कि कदमों में हो दुनिया सारी, कदमों में हो दुनिया सारी, ऐसा काम कर दिखाना। कदमों में हो दुनिया सारी, ऐसा काम कर दिखाना, जुबान से नाम ना उतरे, ऐसा नाम अपना बनाना। तो इसी के साथ हम शुरुआत करते हैं आगे। तो जिस भी दोस्त ने mukesh mahendra education channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो फिर हम देखते हैं इतिहास बुक है। इतिहास बुक का से, जो सेकंड बुक है, सेकंड बुक का ये सेकंड ही लेसन है दोस्तों, भक्ति एवं सूफी परंपरा। इतिहास के सेकंड बुक का सेकंड लेसन है भक्ति एवं सूफी परंपरा। और इससे पहला जो अध्याय था पांचवा चैप्टर, ये छठा चैप्टर है, और इससे पांचवा चैप्टर था यात्रियों के नजरिए। तो उसके भी नोट्स आपने नहीं उतारे तो उतार सकते हैं। तो दोस्तों भक्ति एवं सूफी परंपरा के आज हम देखेंगे नोट्स। वीडियो को आपको लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले देखो भक्ति आंदोलन में एक एक चीज़ लिखा है। सबसे पहले कि भक्ति आंदोलन, यहाँ पर भक्ति का क्या मतलब है, भक्ति आंदोलन कहते किसे हैं, सभी एक एक पॉइंट मैंने एक्सप्लेन किए हुए हैं, तो आप देख सकते हैं दोस्तों। इनसे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा, आप अच्छे से नोट कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो यह नोट कर सकते हैं, धीरे धीरे आराम से लिख सकते हैं दोस्तों कॉपी के अंदर, ठीक है। तो मैं सिर्फ आपको नोट्स जो है वो प्रोवाइड करवा रहा हूँ, तो नोट कर सकते हैं। फिर मैंने समझाने का वीडियो मैं अलग से बनाऊंगा, और वैसे बना भी रखे हैं लेकिन एक बार और बना दूंगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर देखो एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है कि भाई भक्ति आंदोलन जो है, इस भक्ति आंदोलन भक्ति दो प्रकार की होती है, एक तो होती है सगुण भक्ति, एक होती है निर्गुण भक्ति। तो यहाँ पर हमने जाना कि भाई भक्ति आंदोलन कहते किससे हैं, तो अब सगुण भक्ति और निर्गुण भक्ति, ये भक्ति दो प्रकार की होती है, ये दोनों इंपॉर्टेंट है दोस्तों। सगुण भक्ति का कई बार उदाहरण पूछ लिया जाता है, या फिर सगुण भक्ति और निर्गुण भक्ति में, में अंतर पूछ लिया जाता है। तो ये दोनों दोस्तों आपको अच्छे से नोट करना, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। सगुण और निर्गुण भक्ति, ये भक्ति के दो मुख्य रूप से प्रकार हैं और इसके जो प्रमुख उदाहरण भी दे रखे हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। और इसके तहत ही हम आगे देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर देखो शब्द आने वाले हैं, एक तो है द्वैतवाद। द्वैतवाद का क्या मतलब है, आत्मा और ईश्वर का अलग-अलग होना, ये तो कहलाता है द्वैतवाद। अद्वैतवाद, भक्ति के बाद आत्मा ईश्वर को प्राप्त कर लेगी, तो ये है अद्वैतवाद। और विशिष्ट द्वैतवाद का मतलब होता है किसी एक विशिष्ट, यानी कि जैसे हम राम जी को पूजने लगे तो सिर्फ हमारा भगवान एक ही है, वो है राम, यानी एक विशिष्ट देवता की पूजा होती है। यानी एक विशिष्ट द्वैतवाद किसे कहते हैं, किसी विशिष्ट यानी एक पर विश्वास कर लेना, किसी एक देवता पर विश्वास कर लेना। तो यहाँ तक नोट कर लीजिए, फिर हम आगे देखेंगे।
प्रश्न ये पूछा जाता है दोस्तों दक्षिण भारत में भक्ति, ठीक है, कि भाई दक्षिण भक्ति, दक्षिण भारत में भक्ति की शुरुआत किसने की, दक्षिणी भारत में भक्ति की शुरुआत किसने की? तो याद रखना ये दो संत थे जैसे अलवार और नयनार संत, इन्होंने दक्षिण भारत में भक्ति परंपरा का शुरुआत की थी, शुरुआत की थी। तो अभी देख सकते हैं, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं दक्षिण भारत में भक्ति, और ये भी कई बार पूछा गया है भाई अलवार संत और नयनार संत के बीच क्या क्या अंतर है। तो अलवार संत और नयनार संत में अंतर क्या क्या है, और अलवार संतों का जो संबंध है वो कहाँ से है? तो याद रखना अलवार और नयनार संतों का जो संबंध दोनों तमिलनाडु से इनका संबंध है, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखना है। और देखो यहाँ पर अलवार संतों के बारे में बताया हुआ कि इनका अर्थ क्या है, ये किसके उपासक हैं, ठीक है, ये किन पर विश्वास करते हैं। तो ये अलवार संत हो गए, और आगे दे रखा है नयनार संत। तो नयनार संत के बारे में भी आप अच्छे से नोट कर सकते हैं दोस्तों, वीडियो को रोक रोक कर लिख सकते हैं। और ये देखो प्रारंभिक भक्ति आंदोलन लगभग छठी शताब्दी में अलवार और नयनार संतों के नेतृत्व में हुआ, ये प्रश्न आ सकता है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पूछा जा सकता है कि प्रारंभिक भक्ति आंदोलन लगभग छठी शताब्दी में अलवार और नयनार संतों के नेतृत्व में हुआ था, ठीक है। इंपॉर्टेंट चोल वंश के बारे में ये बताया हुआ है भाई, चोल वंश के बारे में आप क्या क्या जानते हैं वो लिखना है आपको, देखो, ठीक है। ये देख सकते हैं, ये कई बार पूछा गया है कि क्वेश्चन भी भाई चिदम्बरम, तंजावुर और गंगई कोट चोलापुरम के मंदिर ये किन राजाओं ने बनाए थे, तो चोल वंश के शासकों ने बनाए थे, याद रखना ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। और देखो ये कर्नाटक की वीर शैव परंपरा के बारे में आप क्या जानते हैं, तो ये नोट कर सकते हैं दोस्तों। कर्नाटक में वीर शैव परंपरा की शुरुआत किसने किया की थी, बासवना नामक एक ब्राह्मण था, ठीक है, बासवना नामक ब्राह्मण ने की थी इसकी शुरुआत, तो ये भी नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और यहाँ तक नोट कर लीजिए, फिर हम आगे देखते हैं। तो इस्लाम धर्म की प्रमुख परंपराएं, तो इस्लाम धर्म की प्रमुख परंपराएं हैं वो दे रखा है, आप देख सकते हैं। वीडियो को रोक रोक कर लिख लीजिएगा बिल्कुल आराम से, ठीक है नहीं। आप चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। यहाँ पर देखो सरिया, सरिया का क्या मतलब है, सरिया से क्या समझते हैं, तो सरिया के बारे में भी नोट करना है। एक होता है बेसरिया, ये अभी आगे देखेंगे दोस्तों सरिया और बेसरिया के बारे में भी। ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। भाई देखो जैसे इस्लाम धर्म काबुल किया, ठीक है, काबुल किया या काबुल करने वालों को प्रमुख चार बातें माननी पड़ती थी, वो चार बातें कौन सी क्या हैं, तो ये प्रमुख बातें रही हैं, ठीक है, दोनों ध्यान रखनी दोस्तों, ठीक है, कि भाई इस्लाम धर्म कबूल करने वालों को कौन सी चार बातों माननी, बातों का ध्यान रखना चाहिए, कौन सी चार बात माननी पड़ती हैं, तो ये देख सकते हैं दोस्तों। आगे है दोस्तों खान का और सिलसिला। देखो इस चैप्टर में खान का और सिलसिला से रिलेटेड भी एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि खान का से आप क्या समझते हैं, तो याद रखना सूफी संत तथा धर्म प्रचारकों के रहने का जो स्थान होता है उसे बोलते हैं खानका, और इनका नियंत्रण होता है देखो शेख मुरीद पर होता है, ठीक है, तो याद रखना ये। और ये प्रमुख देख बारहवीं शताब्दी में आसपास इस्लामिक दुनिया में सूफी सिलसिला का गठन होने लगा था।
तो यहाँ तक नोट कर लीजिए, खानका और सिलसिला। अब सिलसिला क्या है तो सिलसिला के बारे में आगे देखते हैं। तो यहाँ पहले खानका के बारे में नोट कर खानका हमने देखा कि खानका यानी सूफी संत तथा धर्म पर, धर्म प्रचारकों के रहने के स्थान को क्या कहते हैं, खानका ही कहते हैं।
दोस्तों कर सकते हैं।
तो यहाँ पर अभी देखते हैं सिलसिला। सिलसिला किसे क्या कहते हैं, सिलसिला देखो, सिलसिला का अर्थ होता है, शाब्दिक अर्थ है वैसे जंजीर, जो शेख और मुरीद के बीच एक निरंतर रिश्ते का द्योतक है, जिससे पहले की, जिससे पहले एक अटूट कड़ी पैगंबर मोहम्मद से जुड़ी थी। तो याद रखना जो सिलसिला है इसका अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ होता है दोस्तों शेख या जंजीर, जंजीर या शेख, ठीक है, जंजीर जो शेख और मुरीद के बीच निरंतर रिश्ते का द्योतक थी। इसके बाद देखो सिलसिले के प्रमुख नाम है, देखो ये सिलसिला किन दो सिलसिलों के नाम बताओ, ऐसे प्रश्न पूछा जाता है तो कादरी सिलसिला याद रखना है, ठीक है। और उर्स क्या है, ये भी प्रश्न पूछा जाता है, उर्स क्या है, उर्स तो पीर की दरगाह को दूर दूर से देखने आते थे, इस परंपरा को उर्स कहा जाता था। जियारत क्या है, जियारत दर्शन करना या तीर्थ यात्रा है जियारत, ठीक है। और ये देख सकते हैं, और ये खानका के बाहर रहस्यवादी सूफी संत, ठीक है, तो ये भी नोट कर सकते हैं दोस्तों। वीडियो को रोक रोक कर आप लिख सकते हैं। ये देखो अभी हमने कहा था कि भाई सरिया की अवहेलना करने के कारण इन्हें बेसरिया कहा जाता है। तो रहस्यवादी जो सूफी संत थे ये सरिया की अवहेलना करते हैं, इसीलिए इन्हें बेसरिया कहा जाता है। तो प्रश्न इंपॉर्टेंट है दोस्तों, सरिया और बेसरिया, ठीक है। तो आगे देख सकते हैं दोस्तों उपमहाद्वीप में चिश्ती सिलसिला। तो उपमहाद्वीप में चिश्ती सिलसिला के बारे में भी ये बताया हुआ है, आप देख सकते हैं। वीडियो को रोक रोक कर लिख लीजिएगा। चिश्ती खानका में जीवन और ये चिश्ती सिलसिले के मुख्य उपदेशक। ये प्रश्न देखो एक नंबर के वाला क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता है दोस्तों। सूफी दरगाह का स्थान और मृत्यु वर्ष। शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की जो दरगाह है वो अजमेर, अजमेर में है, अजमेर राजस्थान के अंदर, राजस्थान का एक जिला है। तो इनकी मृत्यु हो जाती है 1235 में शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की, ठीक है, दरगाह है अजमेर के अंदर। इसके बाद है जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, इनकी जो दरगाह वो दिल्ली के अंदर है और इनकी मृत्यु 1235 में होती है। शेख फरीदुद्दीन गंज शकर की जो दरगाह है वो अजोधन है, अजोधन पड़ता है पाकिस्तान में और इनकी मृत्यु होती है बारह सौ पैंसठ के अंदर, ठीक है, इनकी मृत्यु। और शेख निज़ामुद्दीन औलिया इनकी दरगाह दिल्ली के अंदर है।
ये आपको तेरह सौ
और नजर आ रहा होगा ये क्या लिखा मैंने, हजरत शेख हारूनी, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, बख्तियार काकी, बाबा फरीद, निज़ामुद्दीन औलिया, ये मैंने क्या लिख दिया है। अब देखो आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, देखो ये क्या लिखा हुआ है, लेकिन दोस्तों मैं आपको बिल्कुल बारीकी से बताऊंगा। देखो कोई नहीं बताएगा ऐसा, कोई नोट्स नहीं देगा दोस्तों, मैं ट्रिक से बता रहा हूँ कि हजरत शेख हारूनी का जो शिष्य है वो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती है, और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का जो शिष्य है वो बख्तियार काकी हैं, और बख्तियार काकी का जो शिष्य है वो बाबा फरीद है, और बाबा फरीद का जो शिष्य है वो निज़ामुद्दीन क्या है, औलिया है, ठीक है। और निज़ामुद्दीन औलिया का जो शिष्य है वो कौन है दोस्तों, अमीर खुसरो। तो यहाँ पर ये ध्यान रखना दोस्तों, देखो बिल्कुल ट्रिक आसान है, ट्रिक से आप ऐसे याद कर लेंगे, एच के बी बी और एन ए, ये ट्रिक मान लीजिएगा आप, एच के बी बी ना, इस तरीके से याद कर लेना, H K B B N A, H K B B ना। तो हजरत शेख हारूनी का शिष्य ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का शिष्य बाबा फरीद, बाबा फरीद का शिष्य सॉरी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का शिष्य बख्तियार काकी, बख्तियार काकी का बाबा फरीद और बाबा फरीद का निजामुद्दीन औलिया, निजामुद्दीन औलिया का अमीर खुसरो। प्रश्न ऐसे पूछा जाएगा अमीर खुसरो किसके शिष्य थे? निजामुद्दीन औलिया के। निजामुद्दीन औलिया किसके शिष्य थे? बख्तियार बाबा फरीद के। इस प्रकार से करना है आपको, ठीक है। तो ये देखो आपको अच्छे से नोट करनी है दोस्तों, ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट आ सकता है। और ये देखो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का जन्म जो है वो ग्यारह सौ तिरालीस में हुआ था फ्रांस ईरान में। और इनमें क्या क्या कहा जाता है दोस्तों, जैसे इनके इनके क्या जैसे चिश्ती संप्रदाय में दोस्तों गुरु को पीर के नाम से जाना जाता है, शिष्य को मुरीद कहते हैं, उत्तराधिकारी को वलीद कहते हैं, खान का सूफी संत तथा धर्म प्रचारकों के रहने के स्थान को खान का कहते हैं, जियारत तीर्थ यात्रा को कहा जाता है और जायरीन कहा जाता है दोस्तों तीर्थ यात्री को। जायरीन, जायरीन किसे कहा जाता है? जायरीन कहा जाता है तीर्थ यात्री को।
पंत याद रखिएगा।
उत्तरी भारत में संवाद और असहमति, इसमें देवी वस्त्र की बुनाई कबीर। देखो दोस्तों बड़े नंबर के अंदर छः छः नंबर वालों, छः छः नंबर नंबरों के अंदर बड़ा बड़ा जो प्रश्न पूछा जाता है वो इनमें से पूछा जाता है कबीर की प्रमुख शिक्षाओं का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो ये प्रश्न देखो कबीर का जो, कबीर के बारे में जो बताया हुआ है पॉइंट वो आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। वीडियो को रोक रोक कर आप लिख सकते हैं कबीर के बारे में, कबीर का जन्म कहाँ हुआ था, कब हुआ था, ठीक है, इनकी प्रमुख रचना कौन कौन सी हैं, ठीक है, ये कैसी क्या वाणी बोलते हैं, देखो इनकी क्या क्या जो विशेषता वो है वो ध्यान रखनी है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कबीर। तो कबीर के बारे में आप नोट कर सकते हैं दोस्तों, पॉइंट बाई पॉइंट लिखे हुए हैं, देख सकते हैं। कबीर को भक्ति मार्ग दिखाने वाले जो गुरु थे वो रामानंद थे। तो ये अपवाद भी हैं दोस्तों, कई इनके रामानंद इनके गुरु बताते हैं तो कई और बताते हैं, लेकिन ध्यान रखना अपने NCERT में रामानंद दे रखा तो रामानंद ध्यान रख लेना आप, ठीक है। तो बाबा गुरु नानक, देखो यहाँ पर आगे हैं बाबा गुरु नानक और पवित्र शब्द। तो बाबा गुरु नानक के बारे में भी ये नोट कर लीजिएगा, गुरु नानक देव जी का जन्म क्या हुआ, कब हुआ, इनकी प्रमुख शिक्षा कौन कौन सी है। देखो प्रश्न ऐसे पूछा जाए कि गुरु नानक देव जी की शिक्षाओं का वर्णन कर दीजिए या सिख धर्म की प्रमुख शिक्षाओं का वर्णन कीजिए, तो यही करना है दोस्तों वर्णन इस प्रकार से, ठीक है। देखो ये इनके बारे में आप नोट कर सकते हैं, ये प्रमुख पॉइंट बाई पॉइंट लिखे हुए हैं, ठीक है नी। ये प्रश्न ये पूछा गया है दोस्तों कई बार, गुरु नानक देव जी की प्रमुख शिक्षा विशेषता ही बताओ, या प्रमुख हम कह सकते हैं सिख धर्म की प्रमुख विशेषता बताओ या शिक्षा ही बताओ, इस प्रकार से प्रश्न है। तो ये प्रमुख देखो पॉइंट बाई पॉइंट लिखे हुए हैं, आप देख सकते हैं। आगे है दोस्तों मीराबाई। मीराबाई भक्ति में राजकुमारी है और इनके बारे में भी जो पॉइंट बाई पॉइंट लिखा हुआ है आप देख सकते हैं दोस्तों। वीडियो को रोक रोक कर आराम से आप लिख लीजिएगा, चाहो तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो अगर लिखने में प्रॉब्लम हो रही है तो। वैसे मैं इतना कोई फास्ट तो बता नहीं रहा हूँ, बिल्कुल धीरे धीरे चल रहे हैं, तो आप नोट कर सकते हैं दोस्तों। और वैसे आपको स्पष्ट भी नज़र आ रहे होंगे मेरे हिसाब से।
ठीक है, तो आगे देखते हैं। बचा है वो है धार्मिक परंपराओं के इतिहासों का पुनर्निर्माण। इतिहासकार धार्मिक परंपरा के इतिहास के पुनर्निर्माण के लिए अनेक स्रोतों का उपयोग करते हैं। ठीक है, जिनमें से प्रमुख स्रोत दे रखा है जैसे मूर्तिकला हो गई, स्थापत्य है, ठीक है, स्थापत्य कला है, और धर्म गुरुओं से जुड़ी कहानियाँ हैं, देवी स्वरूप को समझने में उत्सुक स्त्री पुरुष द्वारा लिखी गई काव्य रचना। तो दोस्तों ये आज का हमारा जो टॉपिक था भक्ति एवं सूफी परंपरा। भक्ति एवं सूफी परंपरा के हमने देखे दोस्तों नोट्स। आई होप कि वीडियो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा दोस्तों, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अपनी क्लास के अंदर अपने और दोस्तों को, पढ़ने वाले सभी दोस्तों को बताइए mukesh mahendra education के बारे में, ताकि उन्हें भी पता चल सके और वो भी क्या है कि आसानी से तैयारी कर सकते हैं और कम समय के अंदर। देखो आप नोट्स बना सकते हैं दोस्तों, मैं ऐसे नहीं कह रहा हूँ कि आप नोट्स नहीं बना सकते, आप बना सकते हैं नोट्स, लेकिन क्या है कि टाइम बहुत लगता है, टाइम बहुत लगता है और आप क्या है कि कुछ छोड़ भी देते हैं और जो बिल्कुल जो लिखने लायक चीज़ें नहीं होती वो भी लिख लेते हो। इससे क्या है कि याद फिर याद करने में थोड़ी कठिनाई उत्पन्न होती है। तो इस प्रकार से मैंने क्या है बिल्कुल सरल भाषा में लिख के ये नोट्स, तो इनको पढ़ लीजिएगा, बिल्कुल आपके पूरे सौ, सौ में से सौ नंबर आएंगे दोस्तों, मैं पूरे दावे के साथ कह सकता हूँ। और इस चैप्टर में भक्ति एवं सूफी परंपरा, इस चैप्टर में यानी एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है दोस्तों जो इनसे बाहर आए, सभी क्वेश्चन इनमें से ही बनेंगे। आपको इन, इन नोट्सों को अच्छे से पढ़ना है दोस्तों, ठीक है, दो तीन बार पढ़ लीजिएगा, रट्टा मार लीजिएगा, अच्छे से समझिएगा, ठीक है, समझ कर रट्टा मारिए। तो वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिए और क्लास में ज़रूर चर्चा करें mukesh mahendra education के बारे में। तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।